Hello everyone, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. Science की 104 worksheet है बेटा इस हफ्ते की last. Why do we fall ill. Disease जो लॉन्गर टाइम के लिए होती है उन्हें क्रॉनिक कहते हैं। डिजीज़ जो शॉर्टर टाइम के लिए होती है उन्हें एक्यूट डिजीजेस कहा जाता है, जैसे कि जिससे परमानेंट डैमेज ना हो, और डायबिटीज़ टीबी से परमानेंट डैमेज होता है। On basis of transmission disease communicable हो सकती हैं जो फैलती हैं, जो कि माइक्रोब्स या पैथोजन से फैलेंगी या एयर या वाटर से, जैसे बैक्टीरियल, वायरल, फंगल और प्रोटोजोअल। आपने ये सब नाम तो पहले ही पढ़े होंगे क्योंकि एक रिवीजन वर्कशीट है ये। नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ जो ट्रांसमिट नहीं होती इंसान से दूसरे इंसान में, जैसे डायबिटीज़, कैंसर, बीपी, ये जनरली अनहेल्दी लाइफस्टाइल के कारण होती हैं। अब यहाँ पर अगर हम क्वेश्चन देखते हैं कि एक्यूट और क्रोनिक में दो अंतर बताएं, तो आप यहाँ से यहाँ तक लिख सकते हैं। और पहला अंतर आप डेफिनेशन के बेस पर दे सकते हैं और दूसरा अंतर आप डिजीज़ के जो एग्जाम्पल्स हैं उसके बेस पर दे सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन है कम्युनिकेबल डिजीज़ कैसे हैं और ये कैसे फैलती हैं, तो इसमें आप लिख सकते हैं कि कम्युनिकेबल डिजीज़ ये होती हैं, ये फैलती ऐसे हैं, और पांच डिजीज़ेस के आपको नाम लिखने हैं तो बैक्टीरियल डिजीज़ के आगे आप उसका नाम लिख सकते हैं कि बैक्टीरिया से ये चार होती हैं, वायरस से ये होती हैं, सारस आ गया, स्टेफेलोकोकस आ गया है ना, मलेरिया प्लाज्मोडियम वाइवैक्स से होता है, लिशमेनिया से कालाजार होता है। तो इस तरीके से आपकी बात जो है वो पूरी यहाँ पर हो जाएगी। सो थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, what are non communicable diseases explain. तो भाई उसका ये आंसर हो गया। चौथा है कि क्या डायबिटीज़ एक क्रॉनिक डिजीज़ है या एक्यूट डिजीज़ है, तो इस डायबिटीज़ एंड एक्यूट डिजीज़ आप लिखेंगे नो, और उसके बाद आप ये लिख देंगे। तो thank you so much for watching, keep supporting us.